बच्चों के स्कूल फिर से रीओपन होने वाले हैं और इस टाइम पर हमें सबसे ज़्यादा चिंता यही रहती है कि हम बच्चों को उनके टिफ़िन में हेल्दी हेल्दी नाश्ता क्या दें। क्या आपकी भी यही समस्या होती है कि टिफ़िन में डेली बच्चों के लिए क्या लगाएँ? तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। इस वीडियो में मैंने सैंडविच चटनी और एक बहुत ही हेल्दी नाश्ते की वीडियो शेयर की है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मखमली सैंडविच बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है हंकर्ड। मैंने रात को फ्रेश दही जमाया था जो बिल्कुल भी खट्टा नहीं था और मैंने उसको दो घंटे के लिए मखमली कपड़े में बांध दिया था, तो उसका पानी अलग हो गया है और जो ऊपर बचता है उसको हम हंकर्ड बोलते हैं। ये हंकर्ड बहुत ही मीठा रहता है और हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसको और हेल्दी बनाने के लिए हम यहाँ पर कुछ सब्जियों को ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने ग्रेट किया हुआ पनीर लिया है। पनीर हम इसलिए ऐड करेंगे, आप अपने बच्चों को टिफ़िन में देंगी, दही खट्टा ना हो, उसमें बैलेंस बना रहे, इसके लिए हम यहाँ पर पनीर को ऐड करेंगे। ग्रेट किया हुआ हम इसमें गाजर ऐड करेंगे, टमाटर ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ। याद रखें टमाटर के बीजे नहीं ऐड करने हैं वरना आपका दही खट्टा हो जाएगा और पतला भी हो जाएगा। बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची डालेंगे, बारीक कटे हुए ढेर सारे डालेंगे हम इसमें हरे धनिए, कुछ इसमें मसाले डालेंगे, आधा चम्मच डालेंगे कुटी हुई या पिसी हुई काली मिर्ची पाउडर टेस्ट के अकॉर्डिंग, या आधा चम्मच डालेंगे नमक। बस हमें इस सैंडविच में यही डालना है और कुछ भी नहीं डालना है। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला देंगे। मखमली सैंडविच बनाना काफ़ी आसान है और ये बच्चों की हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो बच्चों के हेल्थ के लिए अच्छी ना हो। बैटर को हम साइड में रख देंगे। हम सैंडविच की चटनी बनाते हैं। मुट्ठी भर फ्रेश हरे धनिए लिए हैं जिनको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। एक मुट्ठी लिया है मैंने पुदीना और एक टुकड़ा लेंगे हम कोकोनट का। इससे चटनी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और कलर भी अच्छा आएगा। एक हरी मिर्ची को ऐड कर देंगे। आप लहसुन चटनी में पसंद करते हैं तो दो कलियां लहसुन की डाल दीजिए। एक चम्मच डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग, या आधा चम्मच नमक, पिंच ऑफ हींग डालेंगे, आधा चम्मच डालेंगे जीरा। खट्टेपन के लिए हम इसमें आधा नींबू का रस डालेंगे। आप यहाँ पर कच्ची कैरी का भी यूज कर सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और आपकी चटनी हरी बनी रहेगी। हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। एक से दो चम्मच हम यहाँ पर सेब ऐड करेंगे। इससे चटनी का टेस्ट, फ्लेवर, कलर सब कुछ बहुत अच्छा आता है। सैंडविच की चटनी हमारी रेडी है। आप इसका कलर देख सकते हैं, ये कलर बिल्कुल मार्केट जैसा आया है और फ्लेवर टेस्ट भी बिल्कुल मार्केट जैसा है।
आप इसको स्टोर करके एक महीने के लिए रख सकते हैं, बस शर्त ये है कि आपको स्टोर इसको ग्लास के कंटेनर में करना है। कांच की शीशी में स्टोर करने से ये काली नहीं पड़ेगी, बिल्कुल भी इसका टेस्ट ख़राब नहीं होगा और जैसा हरा अभी है ना, पंद्रह दिन बाद भी ऐसा ही हरा बना रहेगा। ढक्कन लगाकर आप इसको फ्रिज में स्टोर कर दें। पर अभी हमें स्टोर नहीं करना है, इसकी हमें सैंडविच बनानी है। तो हम क्या करेंगे, हम ब्रेड लेंगे। मैं यहाँ पर ब्राउन ब्रेड का यूज कर रही हूँ, आप वाइट ब्रेड का भी यूज कर सकते हैं। तो हम चार ब्रेड लेंगे दो सैंडविच बनाने के लिए। सबसे पहले हम ब्रेड पर यहाँ पर टमाटो केचप लगाएंगे। बच्चों को कुछ हेल्दी खिलाना है तो थोड़ा उनको लालच देना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप सैंडविच के अंदर टमाटो केचप या मेयोनीज लगाना बिल्कुल ना भूलना। इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। फिर आप इस पर जो हमने सैंडविच की चटनी बनाई है ना, वो फैला दीजिए। अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो आप चटनी बनाते टाइम हरी मिर्ची को स्किप कर सकते हैं। अगर आपके बच्चे तीखा खा लेते हैं तो कोई बात नहीं, चटनी सैंडविच के साथ बहुत अच्छी लगेगी। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पर हरी चटनी फैला दी है दोनों ब्रेड पर। अब हम एक से डेढ़ चम्मच लेंगे अपना दही वाला बैटर। ये बैटर बहुत ही टेस्टी लगता है, तो आप एक ब्रेड के अंदर दो चम्मच ज़रूर डालिए, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि ये बैटर बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, तो इसको भी हम पतला फैला देंगे। इस सैंडविच को अगर आपको और भी ज़्यादा हेल्दी बनाना है ना, तो आप इसमें टमाटो, कुकुम्बर, अनियन और बीटरूट, इन चारों सब्जियों की पतली स्लाइस काट कर और आपको इस सैंडविच के अंदर रखना है। इससे आपकी सैंडविच और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाएगी और अंदर से बच्चों को देखने में और भी ज़्यादा कलरफुल लगने लगेगी। अभी यहाँ पर मैं नहीं लगा रही हूँ, इनको हम अच्छे से टैप कर देंगे, नॉन स्टिक तवा लेंगे, घी, बटर, ऑयल आपको जो लगाना है आप लगाइए और दोनों साइड से सैंडविच को हम क्रिस्पी होने तक अच्छे से सेक लेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ do subscribe, वो भी बिल्कुल फ्री में। आप मुझे फ्री में सपोर्ट कर सकते हैं और उसके बदले में मैं आपके लिए ऐसी ही टेस्टी टेस्टी मज़ेदार और इजी से इजी वीडियो लाती रहूँगी। ब्रेड के ऊपर भी हम अच्छे से घी, ऑयल, बटर लगा देंगे, जिससे सैंडविच हमारी दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्पी बने। सैंडविच को अगर आप इस तरह से दबा के सेकते हैं ना, तो सैंडविच हमारी दोनों साइड से बहुत ही अच्छे से ब्राउन होती है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से हमारी सैंडविच सिकी है। गैस को हम बंद कर देंगे और जो शेप आपके बच्चों को पसंद है ना, वही शेप आप बच्चों को कट करके देना। मुक्कू को ये वाला शेप पसंद आता है तो मैं यही शेप में सैंडविच को कट कर दिया है। सैंडविच के साथ टमाटो केचप रखना ना भूलना, वरना आपके बच्चे सैंडविच को खाएंगे नहीं। थोड़ा हेल्दी करने के लिए आप इसमें कोई भी फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं, बच्चों को सारे न्यूट्रिशन अच्छे से मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।